विशेष चक्र बिहार शिक्षक नियोजन कॉउंसलिंग की तिथि और स्थान जिला वाइज आना प्रारंभ हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, छठे चरण के तहत बचे हुए नियोजन इकाइयों की कॉउंसलिंग की तिथि और स्थान जो है आप लोगों के लिए जारी होना शुरू हो चुका है जिला वाइज। तो आप जो है जी प्रत्येक जिला के एनआईसी की वेबसाइट पे जाके आप जो है काउंसलिंग का शेड्यूल आप निकाल सकते हैं, स्थान देख सकते हैं। ये जो है मुजफ्फरपुर ज़िले की है और देख सकते हैं कि यहाँ पर मुजफ्फरपुर ज़िले में साहेबगंज प्रखंड की काउंसलिंग हो रही है, जिसमें कक्षा एक से पाँच के लिए काउंसलिंग की जो डेट रखी गई है वो पंद्रह मार्च 2022 से शुरू हो रही है। लेकिन काउंसलिंग की तीन डेट निर्धारित है, चौदह मार्च, पंद्रह मार्च और सोलह मार्च की डेट निर्धारित है। लेकिन मुजफ्फरपुर में दो डेटों में काउंसलिंग हो रही है, पंद्रह मार्च और सोलह मार्च के डेट में। तो पंद्रह मार्च में जो है साहेबगंज की काउंसलिंग हो रही है और कक्षा एक से पाँच में जो संशोधित सीट है, यूआर के लिए पाँच है, बीसी के लिए बारह सीट है, ईबीसी के लिए सात सीट है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक सीट है। कुल मिलाकर पच्चीस सीट है साहेबगंज में कक्षा एक से पाँच के लिए। तो अगर आप लोग एलिजिबल हैं, अगर आप आवेदन किए हुए हैं तो यहाँ पर आके काउंसलिंग आप करा सकते हैं। महिला शिल्पकला उच्च विद्यालय में आपका मुजफ्फरपुर में काउंसलिंग होगा, बनारस बैंक चौक के पास, जहाँ पर पिछले बार काउंसलिंग हुआ था। वहीं पर उर्दू के लिए भी देख सकते हैं इकतालीस कुल सीट है उर्दू वाले कैंडिडेट्स के लिए। वहीं पे मोतीपुर ग्राम पंचायत राज जहांगीरपुर की हो रही है वन टू फाइव की कुल सीट की संख्या छः है और उर्दू वाले के लिए दो सीट है। वहीं पे मोतीपुर में नड़ियार का भी हो रहा है, एक सीट है। उसके बाद पगहिया का भी हो रहा है, एक सीट है। जसौली का भी काउंसलिंग हो रहा है और यहाँ भी एक सीट है। और आई के लिए परम जीवर, तारा जीवर की काउंसलिंग हो रही है। कुल यहाँ पर दो सीट है, एक महिला और एक मतलब पुरुष का है। तो देख सकते हैं कि काउंसलिंग स्थान जो है निर्धारित कर दी गई है, डेट जो है फिक्स है पहले से। तो आप सभी तमाम अभ्यर्थी अगर काउंसलिंग में भाग लेना चाह रहे हैं तो आप सभी अभ्यर्थी जो है काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को लेकर जाएंगे और काउंसलिंग आप जो हैं कराएंगे अपना। काउंसलिंग में अगर किसी भी प्रॉब्लम हो रही है, दिक्कत है, किसी प्रकार की जानकारी की अभाव है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यहाँ देख सकते हैं हेल्प डेस्क का निर्माण किया गया है, उनका नंबर भी यहाँ पर शेयर कर दिया गया है। तो आप सभी तमाम अभ्यर्थी जो लोग काउंसलिंग में भाग लेना चाहते हैं आप लोग जो है ले सकते हैं। जिला वाइज जो है काउंसलिंग शेड्यूल जो है आना शुरू हो चुका है, स्थान जो है आना चुका है। तो आप सभी अभ्यर्थी जो है बिहार शिक्षक वाले भी हर एक अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन से दबा दें और हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए।